तो दोस्तों शुर्य हम बात करने वाले Jubiland Foodworks Company के बारे में और हम आपर करेंगे Jubiland Foodworks का Weekly Analysis के अब नेक्स टुट के लिए कौनसे मुटान लेबल से हैं जो हमें Jubiland Foodworks के लिए ध्यान में रखने हैं उसके accordingly क्या possible price action यहाँ पर जो है वो हमें इस stock के अंदर देखने को मिल अब और अल मार्केट में भी weakness है तो stock भी यहाँ पर जो है वो गिर रहा है अब नेक्स टुट के लिए में यहाँ पर levels क्या रहेंगे तो Jubiland Foodworks अपने 625 रुपीज के support के ऊपर यहाँ पर जो है वो weekly closing दे कर गया है अब अगर मालो यहाँ पर stock को further correct होना है तो next week में इसको 625 को break करके नीचे निकलना पड़ेगा अगर निकल गया तो further selling आमे 575 रुपीज के support की भी आराम से यहाँ पर इस counter के अंदर देखने को मिल जाएगी